है लो बच्चो आज बेटा जी हम अपना करने वाले हैं हमारा चेप्टर एड्मीशन ओफ पार्टनर एड्मीशन ओफ पार्टनर इससे पहले हम आपको न्यू रेशो के रिगाडिंग एक वीडियोज प्रवाइद प्रोड़े चुके हैं अब बेटा जी अगला स्टेप हमारा रता है इस चेप्टर के फुल फ्लेज कोशन करने का पूरे पूरे कोशन करने का तो उसके लिए मैं आपको बता दूं के आपको किस चीज की रिक्वाइलमेंट है कौन कौन से अकाउंट आपको यहां पर बनाने पढ़ेंगे आपको यह यहां पर हम अपनी जित्री भी एसेट्स और लाइडरीटीज है हमारी फर्म की उनको रिवैल्यू करते हैं और रिवैल्यू करने के बाद उनका जो भी गेम या लॉस आता है उसको पार्टनर्स में डिस्ट्रिब्यूट किया लाता है ठीक है जी सेकंड हम बनाते हैं अपना पार्टनर्स कैपिटल अकंप यहां पर हम यह देखते हैं कि एडमिर्शन के दोरान हुए चेंजिस की वज़े से हमारे पार्टनर्स के कैपिटल पे क्या-क्या असर पड़ा हुआ है ठीक है जी और फाइनली हम प्रिपेर करते हैं थर्ड हमारा बैलन शीट ठीक है कभी कभी कोशन में आगे बढ़ोगे तो कैश अकाउंट या बैंक अकाउंट की भी रिक्वायर्माट पड़ जाती है वो मैं आपको कॉशन समझा दूँगा बेसिकली यहां पर हमें तीन अकाउंट प्रिपेर करने हैं पहला अपना रिवेलिशन पे होता कि आप लोगों करना की पहले देखते बचों कैसा वुटा सबसे पहले आप लोगोंने ध्यान देना है रिवेलिशन अकाउंट ऑध्र क्वाइशन अकाउंट है जिसकी डेविट यहां पर लॉससी आता है यहां पर एक्सपेंसिस की तरीकर से अंट करते हैं और गहां डालनी है debit से या किसी भी source से आपकी liability increase होती है अगर अमारी asset decrease होती है तो जितने amount से increase या decrease होई उतना ही amount revolution के debit में आता है मैं दुबारा से repeat करता हूँ जितने amount से asset decrease और liability increase होती है उतने ही amount से आपने revolution में amount डालना है नई value नहीं डालनी है जितना increase होई है liability या जितनी asset decrease होई है बस वही डालनी है clear है what my point ठीक है नहीं उसके बाद यहां पे gain आता है other asset increase करती है जितने amount से increase करती है ठीक है जी और liability decrease करती है जितने amount से decrease करती है वो अपने credit से डालना है basically revaluation के अंदर assets और liability को revalue करते हैं के पुरानी asset कितने की दी और नहीं asset कितने की होगी let us suppose कि हमारे पास land है land पहले एक लाग उर्पे का था और जब admission हुआ तो उसी land की value कितनी होगी एक लाग बीस जार होगी पहले land कितने का था एक लाग का आज कितने का होगया एक लाग बीस का कितने से increase होगया सर्फ बीस जार से तो land asset asset आपकी increase होगी कहां डाल दोगे credit side बीस जार पर आपको डाल होगी 20,000 जितने से increase या दिखनी चुई finally आप इसको close करोगे अगर आपकी balance इंचेगर debit में बसती है तो वो gain हो जाता है और अगर वो credit side बसती है तो आपका loss हो जाता है कि अगर यहां बचेगा balance तो credit set ज्यादा है debit कम है तो जो बचा वो gain और उस gain या loss को आपने old partner में in old ratio जितने भी partner पुराने होंगे उनमें बाठ दोगे उनकी old ratio में और same यही old partner और old ratio में आप उसको क्या करोगे divide कर तो यहां पर इस तरीके से में अपना क्या बनाते हैं Revaluation account बनाते हैं बिटा मैं आप लोग को personally एक बाद सजेस्ट कर रहा हूं आप लोग जितनी आपकी बुक में कोशन है और जितनी आपकी बुक में इलस्ट्रेशन सब के एक बार रीवरेशन अकाउंट आपको गल्थ करवाता और कोई निकल आता है जितना यह आसान लगता है एक आदा कोशन नमारा गलत हो तो मैक्सिम करो कोशन करो सकेंडर के कोशन करो असाइंमेंट करो जितने कोशन ने सब के रीवरेशन और बना दो चेक करो सही आरे नियारे परफेक्शन आ गई तो मैं गता हूं आठ उन्पर पक्क्या जाए ठीक है नैस्ट हम देखते हैं हमारे partners capital के steps चलो अगला देखते हैं बेटा हमारे partners capital को बनाने के steps बेटा मेरे steps आप follow कर लेना कोई भी आपका partner capital गलत नहीं कर सकता और इस sequence को ने जब जब प्रेक्टिस करो तब तक adopt करो आपका बेटा एक भी point miss नहीं होगा छुटेगा नहीं यह मेरी गरे नहीं है ठीक है जी बड़े द्यान से आप लोगोंने steps को देखने हैं और इन steps को वीडियो पोज करके note जरूर कर लेना ठीक है जी देखने है पार्टनर्स capital अकाउंट किस तरीके से आप लोगोंने prepare करना है सबसे पहले आप लोगोंने balances of capital देखो पेटा जब आपको question दिया होगा तो वहाँ पे उस question मे पार्टनर्स capital के amount जरूर दियो आपने उने capital account को partner capital account की credit से डालना है किस नाम से बाए balance बीड़ी आप लोगोंने ध्यान लगने पेटा जी credit side increase होता है और debit side decrease होता है अगर partner की capital बढ़ती है तो वो credit side आती है कम होती है तो debit side आती है ठीक है जी फिर आपने liability check करने जो आपको question दिया होगा उसमें balance sheet दियोगे आपको ठीक है balance sheet दियोगी तो वहाँ पर liability set दियोगी तो liability के कुछ item होते है कुछ item के जो नाम है वह मने लिख दिया है आपर general reserve या कोई भी reserve general reserve हो reserve हो या any reserve कोई भी reserve हो like workman compensation reserve like investment fluctuation reserve इस type के कोई भी reserve होंगे आपके तो और कोई भी fund हो लेकिन EPF नहीं होना चाहिए अगर EPF की बात करें बेटा तो EPF की full form होती है employees provident fund क्या बोले मैं ने employees provident fund जो employee की salary से आप लोग पैसा काटते हो और उसके retirement benefit के लिए आप लगते हो उसको बोलते हैं employees provident fund P&L का credit balance कुण सा भी P&L का credit balance इन चीजों को आपने देखना है reserve, general reserve, any reserve, fund, EPF छोड़के और P&L का address इनको देखते ही अगर आपके liability में appear कर रहे हैं तो आपने उसे कहां डाल देना है credit से डाल देना है किस ratio में जी old ratio में क्यूं सर्थ क्यूं डाल दे बिटा देखो मान के चल राम और मोहन ने business करते करते अपने पास मान के चलते हैं एक लाग रुपे का reserve create करते हैं अब नया partner आता है सोहन आ गया वो कहता है कि मुझे भी admit कर लो तो राम और मोहन क्या करेंगे जो पुराना reserve है उसको आपस में बाठ लेंगे अगर वो ऐसे नहीं बाठेंगे तो जो पार्टनर वो कहेगा जी मेरे मुझे भी दे दो इसमें से कुछ तो नए partner के आने से पहले जो भी पुराने reserve होंगे या जो भी पुराने losses होंगे partners उनको अपनी capital में बाठ लेते हैं ताकि नई firm में नए तरीके से हम शुरुआत कर सकते हैं इसी तरीके से asset side आपने चेक करन हैं वहाँ पे अगर टी एंडल का debit balance हो कोई goodwill हो कोई suspense हो या कोई expenditure होगे मैंने चार वर्ड हो ले क्या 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 कोई भी goodwill कोई भी suspense हो कोई भी expenditure कौन सी side asset side होंगे तो वह आपने कहां डालने है debit में डाल देना है किस ratio में old ratio में कौन सी debit side partner capital की debit side clear है उसके बाद नया partner capital जो नया partner उसकी capital डालनी है तो वह भी कहां डालेगी credit side डालेगी किस नाम से buy cash या buy bank के नाम से आपने credit side डाल देनी है ठीक है जी क्योंकि नया partner आया है capital लाया है तो उसकी capital क्या होगे increase होगे तब यह ने कहां डाली credit side अब partner capital के साथ-साथ premium for goodwill भी लेकर आएगा लाएगा तो वह भी कहां डालनी है credit side किस नाम से premium for goodwill के situation हम पटेगी sacrificing ratio क्योंकि यह premium sacrificing partner के लिए लाया गया है इससे पहले की video के अंदर हम premium for goodwill के सारे cases देख चुकी है तो वैसे ही करने है और अगर if premium is not brought by partner partner premium लेके नहीं आता तो आप लोगो को याद होगा किस नाम से entry बनेगी by current account कहां पर credit side sacrificing ratio वही हो जाएगा जब प्रीमें विड्रॉण का नाम था उस मान की जगा क्या जाएगा जी current account जैसे मान के चलो कि मोहन आ रहे हैं पार्टनर तो क्या नमाएगा बाए मोहन से current account के नाम से आप लोगों ने credit set डाल देख गया है प्रीमें विड्रॉण विड्रॉ करता है तो जी में विड्रॉण किया तो उसी capital क्या होगी कम होगी कम होगी तो कहा है कि debit side debit side डाल देगे to cash या फिर बैंक के नाम से डेबिट से अब उससे पहले capital account से पहले आप लोगों ने revolution तो बनाया होगा तो मैंने वाबे कहा था भी revolution या तो gain आएगा या फिर क्या आएगा loss आएगा अगर gain आया तो capital increase हो जाती है तो credit side आएगी किस ratio में old ratio में अगर loss आया तो कहा है कि debit side आएगी किस ratio में old ratio में फिक है जी और अगर if asset taken over by old partner किसी भी old partner ने asset take over करी तो जी debit side आएगी क्यों किस नाम से asset के नाम से क्योंकि एसे टेक और करते हैं तो firm उनकी capital क्या कर देगी कम करते हैं तो partners capital के बेटा जी सारे के सारे steps हैं इनको और हम से देखो note करो मेरी वीडियो कुछ है दुबारा रिवाइन करके सुन लो लेकिन ये चीजें आप इसका पार्टनर्स capital के साफ फोल्डो करें तो पार्टनर्स capital के भी गलत नहीं होगा ठीक है तो अब इसके उपर dependent कुछ एक दो कॉशन करेंगे सिंपल सिंपल से और फिर हम आगे बढ़ना स्टाइब ठीक है आगे लिए कोशे नमबर 65 देखते हैं गिवन बिलो इस दे बैलेंस शेट ओफ एन बी हुआर कैडिंग पार्टनर्शिप बिजनस ओं थर्टी फर्स मार्ट नाइंटीन ए और बी शेयर प्रॉफित अन लॉसे इन दे रेशो फ्टू इस्टू वान ठीक है जी यह टू इस्टू वन इन तो नहीं है रिजर्व प्रॉफित या कोई भी सर्प्लस तो नहीं है ठीक है जी तो आप चेक करोगे तो बीपी क्रेड़िटर आ उट्शिन एक्सपेंसे कैपिटल दी रहे हैं कोई बी किसी भी टाइप का रिजर्व या प्रॉफित नहीं है ऐसेट सेड आपने चेक करना ह कि कोई गुडविल पी एंडल सेस्पेंस या एक्स्पेंडीचर दीत नहीं है तो जी यहां भी कुछ से इंदिकरा कैश दिया हुआ है बैंक दिया हुआ है डेटर स्टॉक प्लांटन बिल्डिंग अब कहते हैं C is admitted as a partner on 1st April 19 on the following terms C admit होता है 1st April को C will bring 1 lakh as capital एक लाग रुपे की capital लेके आया है 60,000 है जी share of goodwill लेके आया है for one fourth share in the profit plant and machinery appreciated 2 जी plant and machinery appreciate हुई है 1,20 ठीक है जी पहले कितने दी एक लाग रुपे की अब वो plant बढ़के हो गया है 1,20,000 तो 20,000 रुपे से बढ़ गया value of building is to be appreciated by 10% जो building की value है वो 10% से बढ़ गई तो पेटा ही 2 और buy ध्यान रखना है 2 का मतलब इतने तक हो गई और buy का मतलब है इतने से बढ़ गई या कम होई जो भी आपको buy दिया होगा stock is found to be overvalued by 4000 stock 4000 से overvalue हो गया provision of doubtful debt created at 5% on century debtor आपने 5% debtor का क्या बनाना है provision create करना है creator were unrecorded to the extent of 1000 एक अजारे creator आपके unrecorded थे पास नसेसरी जर्टर एंट्रीज प्रिपेर रिवेरिशन अकाउंट पार्टन स्केटल अकाउंट एंड शो दे बैलेंशेट अफ आफ्टर सीज एडिमिशन ठीक है जी अब इसकाम solution करते हैं देखते बैटा जैसे हमने कोशन रीड रिखिया है अभी तो उसी के सबस्क्राइब करना स्टार्ट करते हैं तो आप लोगों ने उसको डेबिट साइट डालता है जितने अमाउंट से फिर भूर कोई भी ऐसेट इंक्रीज या लाइबिलिटी डिक्रीज हो जाए तो वह आपने क्रेइट से डाला क्योंकि वह गेंग है और अमाउंट चेंज आएगा जितने अमाउंट से चेंज हुआ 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 है अड्जस्माइं पर आते हैं सी एड्मिटेट इस पार्टनर फोर बॉस्फास टर्टर नाइंटीन ऑन दो फॉर्विंग टार्म सी वास तो बिंग बन लाइक है स्केप्टर एं शिस्टी ताउज शेयर और गुडविल फॉर वन फॉर शेय वजक टैसे है तो आपि यह दियान रखो कि साड़िंग चैर है ओल्ड रेष्व और एक मया कितना था एक प्हले ब्लांड था अब एप्रिशियेटेटेट टू एक लाग बीस अब एक लाग बीस हो गया तो कितनी वैल्यू बढ़ गई बीस हजार और एसेट इंक्रीज हुई है तो कहां एगी क्रेडिट साइट तो हम यहां लिख देंगे बाइ प्लांट अकाउंट बीस हज़ार नेक्स्ट हम पढ़ते हैं कहता है तो वेल्यू ऑफ बील्डिञ इस टू बी एप्रीशेटेड बाइ 10 परसेंट बिल्डिंग की वैल्यू 10 परसेंट से बढ़ गई बढ़ गई बिल्डिंग बढ़ गई एसेट बढ़ गई वन लेक फिफ्टी का टैन परसंट फिफ्टीन थाउजन से पड़ गई बाई है तो यहां आ जाएगा बाई कि बेड़िंग आकाउंट कि फिफ्टीन थाउजन यह अब बेटा दो वर्ड आते हैं एक होता है अंडर वैल्यूड और एक होता है ओवर वैल्यूड का मतलब होता है किसी भी चीज को कम मेजर कर लिए और ओवरे वैल्य होता है किसी भी चीज को ज्यादा मेजर कर लिए अब मैं एक एक एक्सदामपल लेके आप लोगों को समझाता है देखे जाए माल लो राम है राम का वेट है 100 kg मैंने कहा राम याँ तूतों ने मुझे 110 kg का लग रहा है कितना लग रहा है 110 kg का लग रहा है तो राम कहेगा नहीं सर आपने मेरा वेट ओवर वैल्यू कर दिया आपने मेरा वेट 10 kg जादा वैल्यू कर दिया एक्चल में क्या था कम था तो जब भी over value हों कोई चीज करते हैं इसका मतलब हमने उसको जादा measure कर लिया actual में वो कम थी और जब भी कोई चीज under value हो जाए जैसे कि मैं बोल दो राम आपका weight तो 90 kg लग रहा है तो कहेगा नहीं sir आपने मेरा weight under value कर दिया कम measure कर दिया मेरा weight तो 100 है तो जब भी under value होगा उसका मतलब आपने कम measure किया है वो चीज या वो asset already में जादा थी और जब over value कर दिया इसका मतलब है वो value आपने जादा मान ली वो तो actual में कम थी तो अब यहां कहता है स्टॉक की स्वांट भी over value स्टॉक को आपने ज्यादा value कर दिया लेकिन स्टॉक क्या है कम है तो कम है तो asset decrease करेंगे तू स्टॉक अकाउंट 4000 अब यह को by 4000 4000 से किया तो 4000 ही कम करना है अब प्रोविजन for doubt for debt is created at 5% on sundry debtor आपने 5% का debtor पे provision बनाना है provision का मतलब यह है कि आपको लगता है कि जितने आपके debtor है उसमें से 5% debtor आपका पैसा लेके भाग जाने वाले हैं या आपका पैसा नहीं देने वाले हैं तो यहां पर क्या होगता है कि पैसा लेके भाग जाएंगे आप सब्सक्राइब के कि लाइबरिटी भी होती है तो किसी भी एंगल से आप सोच लो तो आपको वह डेबिट साइड ही नजर आएगा तो डेटर है सिक्स्टी ताउजन के सिक्स्टी का फाइप पॉसेंट हो गया थ्री ताउजन तो आप यहां लिखोगे टू प्रोवीजन फूर मैं डीडी लिख रहा हूं बेटा जी डीडी का मतलब होता है डाउटफुल डेट ठीक है जी आप लोग नहीं यूज करोगी यह बस नहीं य जलती होगे जी नहीं का घेज अब क्या करों सही करने पड़ेंगे लिकोर्टों कद्लेंगे जब भूल गया क्यों मैंने मूहन को साजल प्रें चाब ऑड़े अकाउंट वन थाउजन क्लियर जी सारे कॉइंट हो गए कतम अब हम देखते हैं कि हमें क्या होगा आप गोमो साइड की तोटलिंग कर लो जैसे हमरे अकाउंट की करते हैं क्रेडिट साइड मुझे दिखा रहा है 35,000 और डेबिट साइड में दिखा रहा है 4,7 और 8,000 तो हमारा जो भी बैलन्स बचेगा हम वो डाल देंगे 35 में से 8 गए 27,000 बचे और ये डेबिट साइड हमारा बैलन्स बचेगा तो ये आग्या गेन जो कि हम ओल्ड पार्टनर कौ अगर ये डेबिट साइड जादा होती क्रेट कम होती तो लॉस बचता वो भी बिटा जी ओल्ड रेशो में ही डिवाइड होता ठीक है जी तो सबसे पहले आप लोगों ने कौन सा अकाउंट बाना है रिवैलिशन है आगे देखते हैं पार्टनर करते हैं पार्टनर स्केप्टल अकाउंट बनाने से पहले बेटा जीए बड़ स्टेप्स दुबारा से देख लो कोई प्रॉब्लम नहीं है याद हो जाएंगे फिर काम करना है पहला स्टेप्टल आप लोगों ने बैलेंस शीट में से कैपिटल के बैलेंस देखने हैं और उनको क् किस नाम से बाएं बैलनस बीडी इसके बाद अपॉर्डिंट्स टेप्स सेटप्स आपने लाइब्लेटी चेक करनी है और लाइबिलिटी में क्या करना है इंवेसर वी खोड़का मतलब ड़व्यवियशा को नहीं देगको तो आपको लाइबिने इस लिए胡 ना पताय। आपको आपी क्रेटर आसा को छोड़ियोल oke वह चारनों चीज़े भी नहीं तो उसको भी छोड़ तो आपकी एसेट में भी कुछ नहीं है अब डालेंगे पार्टनर की याप कि आप लोगों ने पार्टनर को डालना थे लिए डालना है तो आप बैलडbau डिया करो किया ध liki mash in hend भी है कैश बांग को फ्सकाम से डाला अगरा केश डिया हूँ ए sauce काई विस्काम mana pok줄 na इंग और विस्काम से डाल अगर मैं होगा तो अगर काउंघ तो हम डालब देते हैं के, Some finger bank account के नाम से वो एक लाग रुपे की क्या लेकर आया capital हमने एक लाग रुपे तो 40,000 और 20,000 ना लाए तो बहुत बाते लिए विड्रॉ कर ले तो भी कुछ नहीं बोला हुआ फिर नेक्स थाजी रिवेलुशन का आपने अमाउंट दाल दिना है ठीक है तो रिवेलुशन पे क्या है आपका गेन आया है तो इससे capital बढ़ जाएगी तो हम डाल देंगे री वेलुशन अकाउंट 18,000 A को मिला रिवेलुशन का और 9,000 B को मिला रिवेलुशन का गेन फिर नेक्स था कोई भी ऐसेट टेक अवर की जाए पार्टन तो कोई भी ऐसेट पार्टन ने टेक अवर भी नहीं किया तो बेसिकली यही चीज़ें बैलन्स आ गया नहीं एक पार् पार्टन में कुछ भी आपको नहीं दिया तो जो भी चीज़ें हैं हमने डाल दे नहीं है और फाइनली क्लोज कर देना है तो अब हम इसको क्लोज कर देंगे तो क्रेट में सारे एटम है 1,80,220,2,30,8,000,150,170,9,000 और बन क्लेर जी तो उतनी ही हम यहा लिए देंगे तू बैलेंस, सीडी, 2,30,8,000,1,70,9,000 और बन क्लोज कर देना है फाइनली आप इसको क्लोज कर देना है फोटली लिख देना यह प्रिपेर हो गया जी आपका पार्टनर्स कैपितल अकाउंट पहला अकाउंट रिवेलेशन दूसरा अकाउंट पार्टनर्स थर्ड हम बनाएंगे बैलेंस बड़ी असान होती है आप लोगों ने बस यह देखना है कि किसके बैलनस में चेंज़ेंस हुए हैं बस उसीको चेंज करो बाकी आपने कोई चेंज नहीं करना अपने बैलन से जाटेंस आदें जैसे मैं आपको समझा देता हूं आप अपने क अपना लाइबरीटी में बिल्स पे एबल 10,000 as it is राग ठीक है अगला है क्रेडिटर क्रेडिटर पहले 58 थे अब क्रेडिटर एक 1000 से और बढ़ गए है तो क्रेडिटर कितने के हो गए अब 59,000 ठीक है पहले 58 थे अब 1000 से और बढ़ गए आउट्सेंडिंग एक्सपेंसेज मेरे एसाब से कोई चेंज नहीं ठीक है तो छोड़ो मतलब छोड़ना नहीं है as it is रिख देना है कि पहले भी आउट्सेंडिंग 2000 थे अब भी 2000 ही अगला है कैपिटल अकाउंट ए बी और सी ए टू लैप 38,000 वन लैप 79,000 और वन लैप टोटलिंग अब देना जी कितनी भी आएगी उसको आप अपने आउटर पॉलम में डाल दो फाइट लैक 17,000 हो गया कैशिन एंड कैशिन एंड में कोई चीज नहीं है एजटी दिदा दो 10,000 कैश एंड बैंक पहले कितना था 40 ठीक है जी उसके बाद सी एक लाग रुमे की तो कैपिटल लाया और साथ हजार का प्रीमिम लाया लाया कितना लाया वन लैक 16 तो पहले बैंक 40 था वन लैक 16 ओर आ गया तो टोटल हो गया बिटा जी आपका बैंक का बैलन्स दो लाग रु पहले कितने के दें सिक्स्टी दाउजन फिर तीन हजार का प्रोविजन बना आमें लगता था कि तीन हजार के का हमारा पैसा लेकर बाग जाएगा मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूं पी डीडी विटा स्पेस की कम यह न है फिफ्टी सेवन दाउजन तो तीन हजार पी प्रोविजन फॉर डाउट फुल्ड है ठीक है स्टॉक बी आपका क्या हो गया था चार अजार पेसे कम हो गया था तो स्टॉक आ जाएगा थाटीन सिक्स थाउसर प्लांट प्लांट आपका बढ़के हो गया था एक लाख वीस अजार तो महीं वैली लिख देंगे जी एक सब्सक्राइब बढ़के बढ़ गई थी फंद्रह जार रुपे से तो बेंडिंग पहले फिफ्टी थी फिफ्टी दाउजन और बढ़ गई तो कितनी हो गई जी वन लैक सिक्स्टी फाइफ तो बेटा जी जितने भी आपकी एसिट्स में चेंजिस होएं वह आप सब को सब्सक्राइब बढ़ा दिया तो जो भी चेंजिस होएं आप लोगों ने वह चेंजिस करते में किया क्या चेंजिस हुए है उसके बाद आप लोगों ने क्लोस कर देना है आप लोग फाइनली देखो गे तो आपकी दोनों साइट की बैंस मैच हो जाएगे और आपके प्रक्राइब लोगों ने तो बैटा चीए आप लोगों देखो गया आपकी बोनों साइट ला टूटल फाइफ रेके टी एट ता हो जना रहे हैं जो कि कि आपकी बैलेटशेट मैच हो यह इसका मतलब है कि आपका अंसर खीक है अगर बैलेशिट आपकी मैच नहीं ओता है तो इसका मतलब करिंद कहीं आप लोगों ने गलती करी है और जी यह कोशन हें पर समापत होता है अब अगला पूशन की देखते हैं उसका फिरमादि अ यह आपका distribute हो जाएगा ठीक है मैंने आपको partners capital की जो step दिखा रखें उसमें आपने देखा ही होगा journalism को आपने क्या करना है distribute करना एक एसेट कुछ भी नहीं दिया हुआ नहीं गुडविल नहीं पी एंडल नहीं आपके पार्टनर से और गयात्री को एडमिट करते हैं नियू रेशो दिये नियू रेशो विल भी टू इस्टू तो नियू रेशो दिवे बेटा आपको सेक्रिफाइजन रेशो निकालनी पड़ेगी ओल रेशो मैनस में नियू रेशो गयात्री ब्रॉट फोर लाक हैस कैपिटल एंडर शेर ओफ प्रीमिम इंड गयात्री चार्ड लाक रुपे की कैप्टर लेकर आ रही है और प्रीमियम फॉर गुडविल लेकर आ रही है जित लेकर ठीक है जी लेंड बेल्डिंग और वैल्यूड एच अब बिस जार पे प्रोविजन फॉर लाट फॉर देप फाइप परसंट ओड़ेक्टर है क्लेम है छे जार पे का वरकमान कंपंसेशन का रीवैलूशन पार्टनर्स के प्रिपेर आपने प्रिपेर देखते हैं न हम लोगों ने पूरिए के पूरे केसेस देखिए हर जगह सेक्रिफ Thornt увabafa नियोख बार होता है तो प्रीमियेस डूर्ट प्रिपेर के लिए आप लोगों सैक्रिफाइजो का फॉम्ली ला होता है old ratio minus new ratio तो जो भी हमारे लिए old पार्ट्रम बदू और विदी इनकी old ratio और बेटा जी 2 इस्टु 3 यानिकी 2 बाइ 5 और 3 बाइ 5 और new ratio है 2 इस्टु 3 इस्टु 5 2 इस्टु 3 इस्टु 5 मतलब 2 बैटेन बदू की 3 बैटेन विदी की और गैतरी जी की 5 बैटेन ठीक है 5 बैटेन तो अब इसको solve कर दो बैटेन रिचों přे और was तो बैटेन बैट पर गैटेन और करते हैं consists land and bidding for undervalued by sub раст the land relating codeupid sub 지rek Under value किया मतलब कम मेढर किया गया उसको आपने क्या करना है बढ़ाना जब भी होता है हमने कम मेढ किया है अब उसको एंक्रीज करना है और आजए में ज्यादा नेज़र कर दिया वह रहता था ही नहीं तो तो उसको decrease करना पड़ेगा तो अब यहां पर हमने land and building को under value कर रख है तो under value के case में create से डाल देंगे by land and building कितनी है जी 26,000 ठीक है और इसके बाद हमारी आरती है तो जी ध्यान से डेटर देखो एबर तीन लाग का पांच परसेंट होता है 15,000 के जी हमें जो प्रोविजन क्रियेट करना है वह 3,005 परसेंट में 15,000 क्रियेट करना है अल्डेडी वह आपके 10,000 का क्रियेट किया हुआ है मतलब हमें लगता है कि 15,000 के डेटर बंग जाएंगे लेकिन दस्तों में पता हिए पहले बाद नहीं तो एक्स्टा कितने बने 5 तो हमारे जो डेटर और जो डिक्रीज हुआ है पीडी के नाम से कितने हुएं पांच अजार पीडी का मतलब बिटा प्रोवीजन फोर डावफुल डेट आप लोगों ने पीडी नहीं लिखना यह मैं बता रहा हूं आपको प्रोवीजन फोर डावफुल डावफुल डेट पूरा लिखना आप लोगों नहीं सब्सक्राइब कर देंगे तो लाइबलेटी बढ़े लाइबलेटी बढ़े लाइबलेटी बढ़े लंगे तो डेट सेड़ा जाएगी तूह कि लेंगेंस्ट वर्कमेन कमपनसेशन ठीक है पूरा लिख देना है याद कमपनसेशन शेक्स था ले रहे हैं और तो मुझे कुछ दिखनी ना तो आप देख लो 26 में से 11 गए तो आपका डैबिट साइड ही बचता है तो यह क्या आ गया गें कितने का 15,000 का ओर रेशो 2 इस तो 3 तो हमारी मदू और विधी मदू और के नामें विधी ठीक है जी तो इस तो 3 में बाट होगे तो 6,000 और 9 कितना आ जाएगा जी 15,000 का 26 याद 24 लेए आगे बढ़ते हैं पार्टनर स्केप्टर के स्टर्ट जैंब से रखना ठीक है बिटा सबसे पहले बैलेंस बाए बैलेंस बीडी ठीक है जी पूरा इतने बाए बैलेंस बीडी पूरा पांस लाग 20,000 और 30,000 ठीक है जी फिर मैंने का दा लाइबिटी चेक कर जी जी यार दिया वो उसके अंदर जनरल रिजर्व तो वाए जनरल रिजर्व कितने हैं जनरल रिजर्व कितने हैं जनरल रिजर्व 30,000 का है तू इस्टू 3 में बाठ दोगे तो 12,000 और 18,000 आ जाएगो एसेट साइट कुछ है जे कुछ नहीं नहीं गुडविल आए पी ए चैपनर की कैपिडल किस नाम से डेपेंड करता बैरेंशीट में क्या है बैंक दिया हुआ है तो वह बैंक की चलाओ ठीक है चार लाग उर्मेगा नया बैंस आ गया है और गुडविल उसका शेर जो गुडविल पूरी फॉर्म कितने तीन लाग कितनी है तीन लाग और हमार जो गयत्री आ लिए इसका शेर कितना है 5 66 जो गयत्री गुडविल लाएंगी है गहां उट्यी घुडविल 5 कि दीन लाग का पांच ह। गेंतर बैंध तीन लाग नोपूरी फॉर्मी गुडविल है गायत्री का शेर किपांच है तो नहीं किटू लिके आग के प्रेमियम फोर गुडविल शॉट वर्ड किसी के लिए भी अलाव नहीं है पहले कह रहा हूं मैं तो तीन दो तीन में बाढ़ दोगे साथ हजार और नबे हजार किस नेशन परते हैं जिस सेक्रिवाइजिंग रिश्यो यह निकाल दिए अंडे सेक्रिवाइजिंग रिश्यो ठीक है बैलन्स आ गया बैंक के नाम से क्याप्टर डाल दी प्रीमियम फोर गुडविल आ गया उसके बाहर हम रिवेलेशन डाल क्लोज कर दोस्कों यह आ गया फाइज लैक नाइन्टी एट थाउजन तीन लाग मदे चार्ड लाग सत्राजन और गयत्री जी हो है मारी उसकी चार्ड ठीक है जी उसी को आप बैलेंस सीडी में लिख दोगे टू बैलेंस सीडी फाइफ लैग नाइन्टी एट थाउजन फोर लैग सेवंटी थाउजन और फोर लैग तो यहां भी टोटल सेम उतारद हो गए ठीक है जी अब हम बनाते हैं बैलेंस शीट बैलेंस शीट हम बेटा वही करना जो दो चेंज से उसको ही डाल देना बस क्लियर है जैसे पहले अब क्यप्टल नार देंगे मदूस कैपिटल कि विदीज कैपिटल अब को नगी गयत्तीरीज कैपितल फाइफ लैग नाइटी एट थाउजन फोर लैग सेवंटीन थाउजन और फोर ठीक है जी इसके बाद आपको जर्नल रिजर्फ दिया हुआ है वो तो आप लोग ने पार्टनर्स को दे दिया दुबारा नहीं आएगा बैल शीट में ठीक है विल्स पेबल में कोई भी चेंज नहीं होगा है तो एज जटीज गाव देंगे विल्स पेबल हो गया देड़ लाद रुबेगा उसके बाद लैंड बेटिंग है वह देखा जाए तो लैंड बिलिंग 26,000 से इंक्रीज होई है तो वह इंक्रीज दिखा दे रहा है उसके अंदर लैंड एंड बिलिंग तीन लाद पहले थी 26,000 से इंक्रीज होई तो कितनी हो गई तीन लाद 26,000 मशीनरी वह कोई रोल नहीं है कोई चेंज नहीं है मशीनरी के अंदर दो लाद 80,000 स्टाउक 80,000 स्टाउक में भी कोई चेंज रही है डैटर डैटर में चेंज रही है डैटर पहले तिन लाद का था प्रोल विजन भी दल जार गई था प्रोविजन पहले 10 जर्गा था अब 5 जर्गा प्रोल इंक्रीज हुआ कितना हो गया 15,000 कितना आ गया जी 285,000 फिर बैंक अब बैंक में आप देखो के पहले 50,000 थे और डेडी थे 50 में 4,000,000 रुपे के कैप्टल ओर लाया गाइत्री 50 प्लस फोर लाया 4,50 और डेड़ लाग रुपे की त्री में लेके आया तो कितना होगे टोटल 6,000,000 रुपे आपके बैंक अकाउंट के अंदर आ रहे ठीक है चलो एक बार क्लोस करने से पहले आप लोगों ने रीवरि दें डाल दिया कैए एक वर्कमेन की 6,000 आप लोगों ने डाली है अभी नहीं डाली है तो इसको भी एक बार यहां डाल दो क्लेम अगेंस्ट वर्क में इतना क्लेम है six thousand ठीक है आप लोग की जो जो एसे ट्लाइबरेटी में चेंजिस होएं आप लोग ने वो सारे चेंजिस डाल देने हैं और उसी हिसाब से अपना question प्रिपेर करते हैं ठीक है अब दोनों बैलेंशेट से टोटलिंग कर दो अगर कि तोटल यह तो दोनों साइड़ का टोटल मेरा आ रहा है 15,717,000 तो इसी जाब से आप लोग पूरा question देख सकते हों पोस करके वीडियो अपना question note कर लो और इसी तरीके से आप लोग ने full-fledged question अपने कर लेए कि कर दिक जिक जिक जिक